क्याना जाएंगी जिस तरीके से सीख को कम्यूटी की लटकियों के साथ गल्द किया जा रहा है क्या कहना चाहिएंगे यह कश्मीर घाटी के अंदर बारामुला की जो घटना हुई है यह हमारा जो सिख समाज है सिख परिवार की जो रपोर्ट अभी तक आई है कि दो बैटिय गया है उनकी उनको कणवर्ट कर दिया गया है वह उनको को कि इसलाम में कणवर्ट किया गया है और यह पहली वाली कोई इस घटना नहीं है यह एक आप जानते हो कि एक लउजहाद के नाम पर इस तरीके से हिंदु हो या या कोई और हूँ और उनको माटिवेट करना उनको फसाना उनको कनवर्ट करना फिर उनके साथ साथी करना यह जो है यह एक बहुत बड़ी चेलिंज वाली बात है और विशेश करके कश्मीर के अंदर जिस तरीके कि इनुने यह घटना की है अपने शिक परिवार की यह बेट इसी के तहत और निका भी करवाया गया तो जिसको हम कंडम करते हैं हाइली कंडम करते हैं और इस तरीके की घटना यह दुबारा नहीं होनी चाहिए हम एल जी मुवदेश को भी जो मन शिरिमान मनौ सिनाजी है उनसे भी हम अपील करते हैं कि इसके ओपर कड़ी से कड़ी का का काम कर रहे हैं यह लव जोहाद के नाम के ऊपर कनवर्शन का का काम कर रहे हैं यह सकती से इन लोगों को निपटना चाहिए आडमिनिस्ट्रेशन को पुलिस अडमिनिस्ट्रेशन को और कड़ी से कड़ी सजा जो इनके लिए होनी चाहिए बस अब जिस तरीके से जमू मे प्रोटेस्ट हो रहे हैं, शिक्ख कम्यूटों के गड़िकाड में प्रोटेस्ट हुआ है, फिर प्रेस कॉन्फरेंस की है, तो जिसे के सीरिनगर में भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, क्या गयाना जाएंगे? देखे, ऐसा है इस परिवारूं के साथ समेंधना है, हम सब लोगों की एंटी है, वो सिखो हिंधु हो, किसी भी धर्म का जो व्यक्ति है, उसको एक आजादी है, उसका पूझा पदती का एक अपना तोर तरीका है, और कभी भी किसी धर्म के उपर उसको जहोर जबर्दस्ती क करके या एक प्लैनिंग के तहट योजना बद तरीके से इस तरीके से लड़कियों को वरगलाना फुसलाना उनको भैकाना उनको कनवर्ट करना उनके साथ साधी करने का यह प्लान जो है यह जो है यह जिस प्रकार से मैंने कहा कि बहुत हैली कंडमने बले और उनको कोई भी सम समाज की बात नहीं है पूरा जो चाहे हिंदू समाज हो या चाहे बाकी भी जो धरम के लोग है और सब लोग इनके साथ है और सबको इस बात पे भुद बड़ी पीड़ा हूँ